नमस्कार दोस्तों मैं हूँ अनुराधत तुरान और आप देख रहे हैं nvnews.com एक डेरा था डेरा सच्चा सोदा और एक दोर था डेरा सच्चा सोदा सिर्सा के परमुख गुर्मीत रामरहीम सिंग राजसी जीवन जिया करें थे वैबो और विलास का इसा जीवन जो किसी राजा मारा जाता है कम नहीं था लेकिन सीबी आई की विशेश अदालत ने उसका सारा खेल बिगाड दिया सादविया के योन शोशन की शिकायत पर लंबी सुनवाई के बाद 25 अगस 2017 ने रामरहीम तै अदालत ने 10-10 साल की सजा सुनाई इब रामरहीम ने 20 साल जेल की सलाका के पिछे काटने पड़ांगे पिछले साल की 25 अगस्ते रामरहीम रोत्त की सुनारिया जेल में बंद है कई खबर भी शैमी आई है कि बाबा रामरहीम जेल में कमजोर हो गया है और बाबा का वजन भी काफी घटिया है राजा मारा जाओं के शोख राखनवाले बाबा ने जेल कती रास नी आई जेल ते बार आये कुछ बंदिया ने बताया कि रामरहीम जेल में कती चुपचा पड़े रहा है और जेल में उस ते सबजी बोन का काम दे दिया गया लगबग सबा साल ते बंद रामरहीम ने आज तक पैरोल ताइम यावेदन नी करे जबकि एक साल पिछे जेल काटन के बाद रामरहीम पैरोल का हकदार हो गया है दूसरे का नी अमबाला की सेंट्रल जेल में बंद डेरे की सब तै बड़ी राजदार हनीपरीत ने जेल बदलवान की एप्लिकेशन देती है इसा मानने जा रहे हैं कि हनीपरीत अमबाला की जेल तै रोत्त की सुनारिया जेल में जाना चारी है जी हाँ लगाव और जुकाब भी खूब जालिम होया करें चाका भी दूरी बरदाश्ट नी करता हरियाना के जेल मंतरी क्रिशन पुआर ने जेल ट्रांसफर के आवेदन की बात तो माननी है लेकिन हनीपरीत की पसंदीदा जेल बतान की बात पे चुपी साथ गे हलाकि जेल मंतरी ने साफ कर दिया कि अभी तक राम रहीम की पैरोल की कोई एप्लिकेशन रिकोर्ड में नहीं आई है जेवाई पैरोल ताई आवेदन करांगे तो पुलिस वेरिफिकेशन के बाद विचार करें जावेगा कि उन ते पैरोल देनी है के नहीं इसके लिए बैकादा पैरोल के लिए जेल सिर्ट के लिए बैकादा आती है हम वेरिफिकेशन कराते हैं क्या कोई ऐसा बंदी तो नहीं है जिसका इस जेल से जेल में ट्रांसफर होने से वहाँ पर कोई जगड़े ना बढ़ जाए क्योंकि दो गृप होते हैं सपोस्कोर एक जेल में दो गृप का अबना कठा कर दिया तो उफोर जगड़े बढ़ेंगे हम बैकादासे पूरी वेरिफिकेशन करके उसके बन जेल ट्रांसफर करते हैं गहाँ चलो देरा पर मुखन है देरे तैकाड़न में सरकार के पहले भी पसिनने आगे थे बड़ी मुश्किलात है आखरी टेम पे राम रहीम अपने एक बड़े काफी लेगल पंच्छकूला की सीबिया अदारत में पूंचया था जब उसकी गिरफतारी होई तो उसके कई राजदारा न खुलासे करे गई जिनके मुताबिक राम रहीम ने जैस सजा होगी तो प्रदेश में दंगे और बड़ी हिंसा करण की तैयारी करी गई थी हानि प्रीत पे इसमें शामिलोन के आरोब भी लागे हैं इप जैर राम रहीम ने पैरोल मिल जा और पैरोल पे बाहर आ जावें त तेरा सच्चा सोदा के राजसी ठाट बाट सब में हानिपरीत बराबर की हिस्सेदार रही है इतना ही नहीं हानिपरीत राम रहीम की बराबर की राजदार भी रही है डेरे में हानिपरीत का खूब सी कचाल ले था कोई भी फैंसला हानिपरीत के बिना डेरे में नहीं लिया गया, उसके मूत लिकडी कोई भी बात राम रहीम का हुकम मानने जाया गरे थी, राम रहीम डेरे का मालिक और हानिप्रीथ डेरे की मली का माननी जावे थी, खुद ने मेसेंजर ओफ गोड बोलन वाला राम रहीम जेल में भी हानिप्रीथ की याद में तड़प रहा है, सब तेहानी प्रीत के बारे में पुछे हैं, दोनों भी एक दूसरे नया मिलना चाहा हैं, क्यों वेगा उनकी इस फिल्मी खानी का अंजाम या देखन वाली बात होगी, आज खातर बस इतना ही, आप देखते रो, nvnews.com, राम राम देशतुरियां अपने प्रदेश की अन्य खबरों के लिए nvnews यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें